गुड इवनिंग, क्या हाल चाल? सर बहुत टेंशन है और कुछ आपने कुछ न्यू क्वेश्चंस दे रखे हैं रिसेंटली। हाँ, और सर उसका पीडीएफ तो दे दिया है और जो कि ड्राइव में डला है, और सवाल यही था कि ये वीडियो कब डलेगा, और मैंने कहा था कि कहा था कि पंद्रह से पहले पहले वीडियो डल जाएगा, और बड़ी मुश्किल से तीन चार घंटे का होगा, बड़ी मुश्किल से तीन घंटे का, देखना तो पड़ेगा भाई। इसमें कौन से क्वेश्चन से डिस्कशन हो रहा है जो ईयर मैं बताते हुए चलूंगा, फिर भी मैं आपको बता दूंगा मैंने क्या आपको करवाया हूं क्या नहीं करवाया हूं। मुझसे अच्छी तरह से आप नहीं जानते हो, मुझे मालूम है आपको ये करना है और क्या करना है क्या नहीं करना, ध्यान से सुनोगे। जो मैंने आपको पीडीएफ दे रखा है अभी, उसमें कहां तक का कवर करना है मुझे, आरटीपी नवंबर 2024 के लिए जो आरटीपी आया ना वो कवर हो जाएगा इसमें। और सर इसमें कौन से क्वेश्चन रहेंगे, जो आपको बुक दिया था उसके बाद के क्वेश्चन, मतलब लेटेस्ट क्वेश्चन रहेंगे। स्टार्ट कर, हम टाइम पास नहीं करेंगे, ये क्वेश्चंस आपको करके जाना है और मुझे पूरा क्वेश्चन बिल्कुल नहीं समझाना है, उसकी वजह क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं कॉन्सेप्ट। बस क्वेश्चन में एक दो पॉइंट इधर उधर होगा, वही मुझे आपसे डिस्कशन करना है, ठीक है जी, ओके। तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सबसे पहले उठा रहे हैं हम लोग, यस सर। और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में ये जो क्वेश्चन आया था ये आया था मई 2023, मई 2023, मई 2023 का सर हमारे पास ये वाला क्वेश्चन नहीं था, क्या था? अगर बुक में देखोगे जो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट जिस वॉल्यूम में है, मैं वॉल्यूम नंबर वन की बात कर रहा हूं, जो वॉल्यूम है उसमें लास्ट में एक पेपर है मई 2023 का पेपर हमने डाल दिया था। और जब मैंने करवाया था इसका नाम था कॉर्नर थियोरम, कॉर्नर थियोरम। और ये अगर सर हमको याद नहीं आ रहा, बेटे याद तो आना पड़ेगा, ये लेक्चर तभी देखे जब आपने ये चैप्टर्स किया है। अगर ये चैप्टर नहीं कर रखे तो प्लीज हाथ जोड़ के विनती है, मैं इस पे कॉन्सेप्ट नहीं करवाने वाला, ओके। और ये आपको लेक्चर देखना तो कहाँ मिलेगा लेक्चर में, लेक्चर में लास्ट में जाना, जो पोर्टफोलियो का लेक्चर आपको डला हुआ है ना, आपको वैसे भी शेड्यूल भी मिला हुआ है, आप लास्ट में जाओगे तो लास्ट में कॉर्नर थियोरम मैंने करवा रखा है, पोर्टफोलियो के लास्ट लेक्चर्स में जाओगे तो आपको मिलेगा। उसमें मैंने आपको ये होमवर्क दे रखा हूं, और इससे क्योंकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बस इसमें एक बात याद रखना कि वेट नेगेटिव आ रहा था, मैं डिस्कस कर चुका हूं, क्लास के साथ डिस्कस कर चुका हूं। सर ये क्वेश्चन को छोड़ सकते कि छोड़ सकते, पर जो पेपर है ना, क्वेश्चन पेपर जो अटैच है बुक के साथ में, उसमें सॉल्यूशन नहीं है, इसमें सॉल्यूशन भी है।
तो यहाँ आपको वेट निकालना है, हालाँकि सॉल्यूशन है, आप कर लेना प्लीज, ये मैं आपको करवा चुका हूँ, इसको मैं नहीं करवाऊंगा, इसमें नया कुछ भी नहीं था। और साथ में बस गलती यहाँ क्या किया था कि calculate the amount allocated to B and C, B and C लिख दिया था, जबकि यहाँ लिखा होना चाहिए था वाई और जेड। कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा। ये क्वेश्चन नहीं भी करोगे तो चलेगा, पर प्रैक्टिस के लिए प्लीज कर लेना। सर आया कब था? मई 2023। सर क्या आपने हमारी बैच, बैच में ऑलरेडी ये क्वेश्चन करवाया है कि हाँ जी। कहाँ करवाया? लास्ट लेक्चर्स में जाइए, आपको मिले। ठीक है, याद रखना वेट्स नेगेटिव आएगा। नेगेटिव वेट का मतलब मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। और सर आपने बर-, अ, बेहतरीन इक्वेशन के साथ कॉमन सेंस लगा के भी किया था हमने, और मैंने इक्वेशन भी बताया था आपको, इस तरह से इक्वेशन से भी हमने सॉल्व किया है। जाइए मिलेगा, और जिन्होंने किया उनसे यूं बनेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर टू आपके पीडीएफ का ये करना जरूरी है। सर ये एग्जाम में कब आया था? एग्जाम का क्वेश्चन है कि हाँ जी, नवंबर 2023। तो सर नवंबर 2023 तो हमारी बुक में है या नहीं है? आपकी बुक में ये क्वेश्चन नहीं है, ये आपको पीडीएफ से ही करना पड़ेगा, क्योंकि जब आपकी बुक प्रिंट हो, हो चुकी थी, भले ही मेरी क्लासेस नवंबर से स्टार्ट हुई होगी, पर आपकी जो बुक्स है वो पहले ही प्रिंट हो चुकी थी, तो आपकी बुक में क्वेश्चन नहीं है। इस तरह से क्वेश्चन है। और सर ये क्वेश्चन किस चीज का है? ये क्वेश्चन है आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी, एपीटी का क्वेश्चन है। देखे, यस सर, दिमाग चलाते हैं। एपीटी याद है ना भाई साहब? एपीटी याद होगा तो ही देखना, नहीं तो मत देखना। सर एपीटी ऐसा होता था, RF plus factor risk premium one into beta one, factor risk premium two into beta two, इस तरह से चलता था। हाँ जी, हाँ जी। सीएपीएम, सीएपीएम क्या होता था? सिंगल फैक्टर मॉडल, और एपीटी क्या है? Multi factor model. Sir इसमें आप टाइम पास मत करो, आपको तीन चार घंटे में सब खत्म करना है। तो कोई इन्वेस्टर है और उसने क्या किया है, जितने भी अवेलेबल स्टॉक्स है उनको उन्होंने, मतलब मार्केट में जितने भी अवेलेबल स्टॉक्स हैं उनको उन्होंने चार कैटेगरी में बांटा है। सर ये क्वेश्चन देखा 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 है, पर ये क्वेश्चन नहीं बनने वाला आपसे, सुन लो मेरी बात को। और वेट्स दिया, टाइप्स दिया, और साथ में उन्होंने बांट भी दिया, और सेंसिटिविटी ऑफ रिटर्न भी दे रखा है, मतलब बीटा, और दो फैक्टर ले लिया और एक इन्फ्लेशन ले लिया, और इसके अलावा साथ में इन्होंने स्टॉक मार्केट ले लिया। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं।
और कैटेगरी कौन कौन सी है? Small cap, medium cap, cap, large cap, flexi. Weight दिया है, बीटा दिया है, ये क्वेश्चन बन जाता अगर वैसा ही क्वेश्चन होता तो, पर दिक्कत क्या है सुनना ध्यान से, इन्होंने ना दो क्वेश्चन को मिलाकर एक क्वेश्चन बनाया। दिक्कत ये, ये जो आया था ना नवंबर में बच्चों की हालत खराब हो गई, दो क्वेश्चन को मिलाकर एक क्वेश्चन बना दिया। मतलब सर ये चेंज वाला भी एक क्वेश्चन था और एक एपीटी का ये वाला क्वेश्चन था, दोनों क्वेश्चन को मिक्स किया है। अब आराम से समझते क्या बोल रहा सर। ये वेट्स दिया मार्केट का, ठीक है, ये सर एक फैक्टर वन है इन्फ्लेशन और एक है स्टॉक मार्केट, ठीक है सर, यहाँ भी बात समझ में आती। सर ये क्या है एक्चुअल में, ये इन्फ्लेशन होगा और एक्चुअल में इन्फ्लेशन ये हो गया, ठीक है। मीडियम कैप में इन्फ्लेशन ये सर मतलब यार इन्फ्लेशन तो इन्फ्लेशन है, इस कैटेगरी में इन्फ्लेशन अनुमान अलग है, इस कैटेगरी में अनुमान, ज्यादा दिमाग मत चलाना ये क्वेश्चन में। मैंने पहले भी कहा था जब ये क्वेश्चन करवाया था उस समय भी बोला था कि कहीं गलती है आईसीएआई का। अभी हम बिना दिमाग चलाए काम करें क्या? हाँ सर, हम, हम इस चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ेंगे कि ये गलत है कि ये सही है कि बनेगा तो कर लेंगे, ठीक है। हमें रिसर्च नहीं करना पेपर पास में। रिस्क फ्री रेट दिया साढ़े सात परसेंट, राउंडेड ऑफ करना है दो डेसिमल प्लेसेस तक, you are required to calculate. क्या करना है? Expected return on the market index for both the factors, expected return on the market index for both the factors. क्या लग रहा है? सीरियसली बोलूं, मुझे पॉइंट नंबर वन तो समझ में नहीं आया था, जब ये पेपर आया तब भी समझ में नहीं आया था। तो सर पॉइंट नंबर टू देखते मैं फिर से बोल रहा हूं कि अगर एक पॉइंट समझ में नहीं आ रहा तो उस पर अड़े मत रहना, दूसरे पॉइंट देखते। Point number two, expected return on the market index under APT. APT तो यार हमको आता है, और एपीटी में हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका निकालना है सर? हमें तो मार्केट का निकालना है, ठीक है। एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका निकालना? मार्केट का। तो सर हम क्या करेंगे? हाँ, हम स्मॉल कैप का एपीटी के हिसाब से रिटर्न निकाल लेंगे, ऐसे ही मीडियम कैप का निकाल लेंगे, ऐसे ही हम लार्ज कैप का निकाल लेंगे, ऐसे ही हम फ्लेक्सी कैप का निकाल लेंगे एपीटी के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न, और सबका वेटेड एवरेज कर देंगे तो हमारी लॉटरी लग जाएगी। बिल्कुल सही बात है।
एपीटी के हिसाब से सर एपीटी का फॉर्मूला तो हमको मालूम है, यही तो फॉर्मूला है एपीटी का, R F plus F R P beta one, ठीक है, कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। अब एक बार एक काम करते हैं सर, हम निकाल कर देखते हैं सबसे पहले स्मॉल कैप का आर एफ दिया है क्या? यस सर, साढ़े सात परसेंट, तो यहाँ जाएगा sir seven point five plus factor risk premium क्या होगा बेटे, एक फैक्टर इन्फ्लेशन, इन दोनों के बीच का डिफरेंस सर जीरो, और मल्टीप्लाई किससे करेंगे वन पॉइंट टू। अच्छा सर ये फैक्टर रिस्क प्रीमियम है, हाँ बेटे हाँ, ज्यादा दिमाग मत चलाओ। ऐसे ही सर इन दोनों के बीच का डिफरेंस, हाँ हमने सोचा था क्या हो क्या गया, उसको उन्होंने फैक्टर रिस्क प्रीमियम बोला है और उसका बीटा कितना है पॉइंट एट। इस तरह से काम होगा। ये किसका निकला सर? ये स्मॉल कैप का निकला, एक्सपेक्ट रिटर्न स्मॉल कैप का। ऐसे ही किसका निकालोगे? मीडियम कैप का। ऐसे ही किसका निकालोगे? लार्ज कैप का। और ऐसे ही किसका निकालोगे? फ्लेक्स कैप। और जो भी रिटर्न निकलेगा उसको हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे वेट से, तो ये क्या निकलेगा? Expected return of market as per APT. If and but मुझे मत बताना इस क्वेश्चन में, ठीक है, ओके। तो टू हो जाएगा, टू हो जाएगा। सर इन्होंने तो टेबल बना के कर रखा, इन्होंने कैसे रख कर रखा, इन्होंने भी वैसे ही कर रखा, नहीं पता नहीं जैसे भी कर रखा, आपको मैंने जैसे बताया वैसे करो, आंसर मैच होगा। Point number three, expect return on the market index under APT, फिर से एपीटी, अगर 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 जो वेट से अगर वो कंपोजिशन जो होता वो हर एक कैटेगरी में twenty five percent, twenty five percent होता तो दिक्कत नहीं। एपीटी के हिसाब से तो ऑलरेडी निकला रहेगा आपका, बस वेट्स जो है वो ये ना देकर ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव कर देना तो भी काम हो जाएगा। बोलो हाँ हाँ सर, ये भी हो गए। आगे बढ़े तो सर पॉइंट नंबर वन भी हो जाता, पॉइंट, पॉइंट नंबर टू भी हो जाता, पॉइंट नंबर थ्री भी हो जाता। पॉइंट नंबर फोर पूछ रहा है कौन सा अल्टरनेटिव अच्छा होता, मोर प्रॉफिटेबल, जिसमें एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ मार्केट ज्यादा आता। इसका कंपैरिजन इससे कर लेना और देखना कि किसमें ज्यादा आ रहा है। दिक्कत है क्या? इसमें एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल रहा है, मतलब मार्केट इसमें भी निकाल रहा है, और आपको देखना पड़ेगा कि किसमें ज्यादा आ रहा है, जिसमें ज्यादा आ रहा है वो अल्टरनेटिव अच्छा। जो प्रॉब्लम है ना वो प्रॉब्लम थी पॉइंट नंबर वन में, कि पॉइंट नंबर वन में हम करें तो क्या करें। तो सर क्या किया गया पॉइंट नंबर वन में, समझा रहा हूं।
मांग क्या रहा है? Expected return on the market index for both the factors. Expected return on the market for both the factors. चार बार पढ़ने के बाद भी समझ में नहीं आ रहा। और सीरियसली एक बात बताऊं, इसके लिए मुझे आईसीएआई की सजेशन सजेस्टेड देखना पड़ा और कसम से दिल खुश हो गया। इन्होंने कहा भाई ये है इन्फ्लेशन का एक्सपेक्टेड वैल्यू, ठीक, फैक्टर वन का वैल्यू एक्सपेक्टेड, और उसको उन्होंने वेट से मल्टीप्लाई कर दिया और उन्होंने कहा कि ये है expected return of factor one. और फिर ये जो एक्सपेक्टेड वैल्यू है ना, ये इसको भी इन्होंने वेट से मल्टीप्लाई कर दिया और इसको नाम दिया expected return of market of factor two. कर लेना है ना, ज़्यादा दिमाग नहीं चला रहा है। वही उन्होंने किया है और वही उन्होंने निकाला है और इसका नाम दे दिया expected return of market factor one और फैक्टर टू। लॉजिकली तो अगर कहा जाए कि क्वेश्चन है कि नहीं है तो इस पे मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि क्लास के साथ मैं बहुत सारे कमेंट्स कर चुका हूँ और ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकता। टेबल बना के करना करना, पर टेबल नहीं भी बनाओगे तो भी आपका आंसर। तो ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया, प्लीज़ इसकी एक बार प्रैक्टिस करो। ओके, अब बात करते हैं किसकी, क्वेश्चन नंबर थ्री। सर ये कहाँ डाला था? मैं सारे लेटेस्ट क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ जो हमारी बुक में नहीं है और ये हो भी नहीं सकता था। सर ये एमटीपी वाला तो डलना चाहिए था। हाँ, एमटीपी अप्रैल 2023, नवंबर का पेपर डाला तो अप्रैल का हो नहीं पाया रहा होगा। ओके सर, देखना है कि देखना है भाई, देखना है। ओके, क्या लिखा था? On the basis of given information mister X L Y wants to create a portfolio equally as risky as market. Equally as risky as market मतलब हम ऐसा पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं कि जितना रिस्क मार्केट में है उतना ही रिस्क हमारे पोर्टफोलियो में होना चाहिए। इसका मतलब सर हम बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना वन रखना चाहते हैं, क्योंकि मार्केट का बीटा क्या होता है, वन। हाँ सर ठीक है। तो हमने इस टोटल हमारे खर्च कितना करना है, बीस लाख। स्टॉक ए और स्टॉक बी का तो हमने बता दिया कि चार लाख और पांच लाख लगाया है। इसका बीटा 1.7 और 1.10 है, ठीक है सर। स्टॉक सी में कितना पैसा लगाए और डेट में कितना पैसा लगाए कि हमारा पूरा पोर्टफोलियो का बीटा कितना हो जाए, वन, है ना।
सर डेट का बीटा तो जीरो होता है, ठीक है जी, तो एक्स इंटू जीरो करोगे तो जीरो ही होगा। सर क्या हमें ए का वेट पता है क्या? यस, कॉमन सेंस है, इसको मैं नहीं भी करवाऊंगा तो आपसे हो जाएगा। चार लाख डिवाइडेड बाय बीस लाख। सर इसका वेट है पॉइंट टू, ठीक है, और पाँच डिवाइडेड बाय बीस, इसका वेट है पॉइंट टू फाइव, और इसका वेट निकाल लेंगे, और इसके वेट की ज़रूरत है ही नहीं है, और इनका वेटेड एवरेज बीटा वन होना चाहिए, तो इसका आंसर मिल जाएगा हमको आराम से। वही किया है देखो, point two point two five, ठीक है सर। सर ये कहानी नहीं भी करेंगे तो चल जाएगा कि चल जाएगा। अब देखो यहाँ से वेट ऑफ ए हमको मालूम है और उसका बीटा हमको मालूम है, है ना यार, देखो ना यार सर वेट ये तो हमको मालूम है, ऐसे ही बी का भी हमको मालूम है, ऐसे ही सी का हमें बीटा तो मालूम है लेकिन वेट नहीं मालूम, और डी का नहीं भी लिखोगे तो चलेगा। क्या इसकी मदद से आप सी का वेट निकाल सकते हो क्या? बिल्कुल, और सी का वेट निकल गए, और सी का वेट निकल गया तो डी का तो ऑटोमेटिक निकल जाएगा, और डी का वेट तो आप आराम से कर लोगे। और उसके बाद जब वेट निकलेगा तो अमाउंट भी लिख देना। मेरी बात समझो, हम वेट निकाल के छोड़ देते क्योंकि उसने आपसे वेट नहीं पूछा, उसने आपसे अमाउंट पूछा, तो अमाउंट तो निकाल ही सकते। सर ये क्वेश्चन होमवर्क क्या? होमवर्क तो सभी है, मेरा काम है सिर्फ समझाने का, आपसे आसानी से बन जाएंगे, प्रैक्टिस कर लेना, लेटेस्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हमने किया नहीं है तो आपके पास तो टाइम ही टाइम है। वाह, क्वेश्चन नंबर फोर, ये क्वेश्चन भाई साहब भाई साहब भाई साहब बेहतरीन क्वेश्चन दिखा मुझे, और ये एमटीपी में डला था कब? मार्च 2024। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग टॉपिक है, और ऐसा कुछ है नहीं है कि हमने किया नहीं होगा पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग हंड्रेड परसेंट हाँ किया है। अ, तीन टेक्निक्स हुआ करते थे पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग के, बाई एंड होल्ड होता था, और इसके अलावा सीपीपीआई होता था, और इसके अलावा कांस्टेंट मिक्स भी होता था। करवाया हूं मैंने आपको पक्का पक्का। उससे रिलेटेड क्वेश्चन डला हुआ था एमटीपी मार्च 2024 मई में आया नहीं, हो सकता आप ही की किस्मत में हो ये क्वेश्चन। क्वेश्चन बड़ा है, है ना, इस टाइप का किया भी। बोले सर इंदिरा, हाँ सर पोर्टफोलियो, अगर किसी को ऐसा लग रहा है कि ये क्वेश्चन किया है तो बेवकूफी है, आपको ध्यान देना पड़ेगा इस क्वेश्चन में। तो लिखा है Indira has a fund of rupees तीन लाख।
सर तीन लाख रुपए है which she wants to invest in share market with rebalance target, हर दस दिन, दस दस दिन में rebalance for a period of one month from now. इस टाइप का क्वेश्चन था, लेकिन उसमें सिर्फ सीपीपीआई था, इसमें तीनों डाला है भाई साहब, बिल्कुल ध्यान से करना। ओके, सी हैज तीन फ्रेंड है और कुछ बाई एंड होल्ड में जा रहा है और कुछ कांस्टेंट रेशियो में जा रहा है और कुछ सीपीपीआई में जा रहा है, और टोटल फंड कितने रुपए का है हमारे पास, तीन लाख रुपए का टोटल फंड है, ठीक है। Suppose she immediately start with investment in bonds and equity, और पैसा किस किस में लगाना है, बॉन्ड्स और equity. Decides to rebalance her portfolio after each ten days, हर दस दस दिन में रीबैलेंस करना है, और इन्वेस्ट इन निफ्टी, और कहाँ पैसा लगा रहा है, निफ्टी लगा रहा है, ठीक है, निफ्टी में पैसा लगा रहा है, और निफ्टी में जो पैसा लगा रहा है उसको हम क्या बोल रहे हैं, इक्विटी, मतलब इक्विटी में पैसा लगा रहा है मतलब निफ्टी में पैसा लगा रहा है, ठीक है। और जो इक्विटी में पैसा लगा रहे हो, जो इक्विटी में पैसा है वो निफ्टी के चेंज जितना जैसे चेंज होगा वैसे, मतलब सर निफ्टी के रेशियो में ही इक्विटी में चेंज होगा, हाँ ठीक है, इसमें सो, सोचना फर्दर बॉन्ड, बॉन्ड का कोई बीटा नहीं है। चलो, as on date beginning of the month Nifty is, जब स्टार्ट हुआ था तो निफ्टी कितना था, फाइव थ्री टू सिक्स, और मिनिमम निफ्टी एक महीने में निफ्टी ये हो सकता है तो बता सकते हो निफ्टी कितने परसेंटेज से डाउन हो सकता है। क्या निकालने के काम आता था, फ्लोर निकालने के काम आता था। फाइव थ्री टू सिक्स से four seven nine three point four zero हो सकता है, तो बताओ निफ्टी कितने परसेंटेज से गिर सकता है, और निफ्टी कितने परसेंट से गिर सकता है, टेन परसेंट। इट मीन्स मैंने आपको कहा था कि यार तीन लाख हमारा पोर्टफोलियो का वैल्यू है, पर ये भी हम मैक्सिमम दस परसेंट से गिरेगा तो एक्सेप्टेबल है, हमें दो सत्तर तो चाहिए चाहिए, दिस इज फ्लोर, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। तो पोर्टफोलियो में एक घंटा लग जाएगा तो कैसे करेंगे, तो भाई चेंजेस भी तो है, बाकी चैप्टर्स में नहीं होंगे। चले आगे, यस सर, ठीक है सर, ये तो हमने डिस्कस कर लिया। अब यहाँ देखो, if she choose constant ratio जो प्लान है उसमें वैसे तो इक्वल इक्वल होता था, बोले लेकिन हमको जो रेशियो है वो किस रेशियो में रखना है, sixty forty, sixty forty, constant ratio sixty forty, sixty percent in equity और forty percent in bonds. Constant ratio आपको याद होगा।
Further, portfolio will be rebalance each time Nifty changes by 5% और पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग तभी होगा जब निफ्टी 5% से चेंज होगा। अगर 5% से चेंज नहीं होगा तो फिर हम रीबैलेंसिंग नहीं करेंगे। You are required to evaluate portfolio position Indira under each of the strategies suggested by her friend and highlight the course of action to be taken if in the coming month after a gap of 10 days Nifty, Nifty 10 दिन बाद इतना हो गया और आने वाले 10 दिन बाद और इतना हो गया, ठीक है। सबसे पहले buy and hold, yes buy and hold. Buy and hold में कुछ रीबैलेंस, सर बाय एंड होल्ड में तो रीबैलेंसिंग करते ही नहीं है। एक बार डेट और इक्विटी में पैसा लगा दिया, काम खत्म। सवाल है कि डेट और इक्विटी में कितना कितना, सर इक्वल इक्वल है ना, ऐसा लग रहा है क्योंकि बाय एंड होल्ड स्ट्रेटेजी में हमने ऐसी कुछ पढ़ा था सर, लेकिन यार उसमें कांस्टेंट मिक्स में भी तो इक्वल इक्वल लगाया था। हाँ तो सर, सर इक्वल इक्वल ना लगा रहा, जबकि यहाँ कांस्टेंट मिक्स में या कांस्टेंट रेशियो प्लान में 60-40 लगा रहा है, तो बाय एंड होल्ड में भी 60-40 लगना चाहिए यार, 60-40 लगा रहे हैं ना यहाँ, 60-40। तो याद है हमने एक ऐसा क्वेश्चन किया था, मिस सुनिधि वाला क्वेश्चन, उसमें भी 60-40 लगा रहे थे बाय एंड होल्ड में, और वही कांस्टेंट रेशियो में लगा रहे थे, तो यहाँ भी ऐसे ही करते, बाय एंड होल्ड में 60-40 लगा रहे हैं, मतलब सेम लगाते हैं, वहाँ इक्वल इक्वल था, तो यहाँ भी ऐसा मेरा मन किया, लेकिन इंस्टीट्यूट ने ऐसे नहीं किया। प्लीज ध्यान देना, आईसीएआई ने क्या किया, उन्होंने कहा भाई 2,70,000 तो फ्लोर है, तो इतना पैसा इन्होंने लगा दिया इक्विटी में, और 30,000 बचा, तो 30,000 नहीं, इतना लगा दिया बॉन्ड्स में, 2,70,000 फ्लोर वैल्यू इतना बॉन्ड्स में, और कितने में खेल सकते, 30,000 लगाया उन्होंने इक्विटी में। प्लीज क्वेश्चन आ सकता है, इस बात पर ध्यान देना, ठीक है। और इसमें तो रीबैलेंसिंग होना ही नहीं है, तो 10 दिन बाद निफ्टी कितना हो गया सर, कितना था स्टार्टिंग में, 5326 से कितना हो गया, कितना हो गया, कितना हो गया, कितना हो गया, 5122 हो गया। तो बस आपको वैल्यू बताना है और ये आ गया टोटल, और इसमें रीबैलेंसिंग करना ही नहीं, बाय एंड होल्ड में रीबैलेंसिंग नहीं होती। फिर वापस आप वैल्यू दिखा देना, मेरे ख्याल से ये मैं नहीं करवा रहा हूँ, और ये हमारा बाय एंड होल्ड खत्म हो गया, ये आप देख लोगे, ठीक है, बाय एंड होल्ड। अब बात किसकी है सर, बात है अब सीपीपीआई। सीपीपीआई में आप एक्सपर्ट हो। सीपीपीआई का फॉर्मूला होता था एम ए माइनस एफ, ये कर लोगे आप।
ये बहुत अच्छी तरह से करो। तो इस मैटर पे भी मैं बात नहीं करूँगा। मैंने कहा ना कि मैं सिर्फ की पॉइंट समझाऊँगा, मैं कॉन्सेप्ट नहीं समझा सकता यार, है ना, सिर्फ की पॉइंट्स कि क्या किया था इंस्टीट्यूट। और सर अब अच्छा एक बात समझना सर, सीपीपीआई में पहले हमने निकाला कि बॉन्ड्स में कितना पैसा लगाना है, इक्विटी में कितना पैसा लगाना, और ये वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो है, ठीक है। फिर हमने देखा कि यार अगली बार कितने परसेंटेज का चेंज हुआ है, तो कितने परसेंटेज का चेंज हुआ है, 3.81%। तो सर रीबैलेंसिंग करे कि नहीं करे, करे या नहीं करे? ध्यान से एक पॉइंट और फंसे थे हम। सर क्वेश्चन में लिखा कि रीबैलेंसिंग तभी होगा जब निफ्टी पाँच परसेंट से ज्यादा का चेंज होगा निफ्टी में, पर यहाँ तो सर 3.81% का ही चेंज है, तो रीबैलेंसिंग होगा कि नहीं होगा? सवाल ये है, वो जो पाँच परसेंट का चेंज है, फाइव परसेंट का, वो सीपीपीआई के लिए लिखा था कि कांस्टेंट रेशियो के लिए लिखा था कि दोनों के लिए लिखा था? फर्दर यहाँ से स्टार्ट हो रहा, further portfolio will be rebalancing rebalance each time Nifty changes by five percent as compare to previous Nifty. पर इससे पहले जो बात लिख रहा था ना वो कांस्टेंट रेशियो के लिए लिख रहा था, तो मुझे ऐसा लगा कि ये पांच परसेंट जो है ये कांस्टेंट रेशियो के लिए होगा। नहीं, मतलब कॉन्सेप्चुअल भी नहीं है भाई, बहुत ज्यादा चेंज होगा तब हम रीबैलेंसिंग करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, चाहे आप कोई भी स्ट्रेटजी अडॉप्ट कीजिए। तो यहाँ भी अगर पांच परसेंट से एक ज्यादा का चेंज नहीं है सीपीपीआई में तो रीबैलेंसिंग नहीं होगा। और ठीक दस दिन बाद, आने वाले और दस दिन बाद इक्विटी ये हो गया, डेट ये हो गया, वैल्यू ऑफ बॉन्ड, तो टोटल ये हो गया। अब फिर से चेक करते रीबैलेंसिंग होगा कि नहीं होगा, तो हम देखते हैं अब निफ्टी कितने परसेंट से चेंज हुआ, 8.12% से, या पांच परसेंट से ज्यादा है, यस। तो क्या अब वापस रीबैलेंसिंग होगा? यस, अब रीबैलेंसिंग होगा। रीबैलेंसिंग आपको फॉर्मूला पता है और आपने किया है ये क्वेश्चन, ठीक है। और ये बता देना कि कहां से पैसा निकला और कहां पैसा आपने ट्रांसफर किया। ओके सर, अब बात किसकी है? Constant ratio plan. Constant ratio sixty forty, तो सिक्सटी फोर्टी में हमने बांट दिया, मतलब यार यहाँ एक अस्सी लगा दिया और एक लाख बीस हजार लगा दिया बॉन्ड्स में। अब यहाँ वैल्यू निकाला इक्विटी की और बॉन्ड की, इन दोनों को टोटल मारा, इन दोनों को टोटल मारा। अब रीबैलेंसिंग करना है कि नहीं करना है, तो क्या पांच परसेंट से ज्यादा चेंज हुआ है? नहीं हुआ, रीबैलेंसिंग नहीं होगा, इसको जैसे कि वैसा रहने दो। फिर अगले दस दिन बाद ये इक्विटी, ये बॉन्ड और इतना हो गया, फिर चेक करेंगे क्या पांच परसेंट से ज्यादा का चेंज हो रहा है, आंसर आएगा यस। तो अब क्या रीबैलेंसिंग होगा, दोनों को सिक्सटी, इसको किस रेशो में बांट देना, सिक्सटी फोर्टी वापस सिक्सटी फोर्टी में बांट देना और बता देना कि कौन सा पैसा कहाँ जाए। अच्छा क्वेश्चन डाला है, दो तीन ही क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन, ठीक है।
अब यार बहुत सारे बच्चों का कहना था कि सर वो पोर्टफोलियो के क्वेश्चन था जिसमें आप बोल रहे थे कि वेटेड एवरेज से करना चाहिए, सिंपल एवरेज से नहीं करना चाहिए, क्वेश्चन में चेंज होना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत कुछ बातें कर रहे थे सर आप। हाँ, तो उसको भी डिस्कशन ही कर देते ना कि आप पोर्टफोलियो में एक्चुअल में अमेंडमेंट है कि नहीं है, कि हमें कैसे कर, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह। चलो वो भी देख लेते तो हमारा काम खत्म हो जाएगा, भले ही टाइम लगा तो लगा, पर पोर्टफोलियो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। अभी तक मैंने क्या करवाया, अभी तक ये कुछ नए टाइप के क्वेश्चन थे वो करवाया। अब मैं क्या करवा रहा हूँ, एक एमटीपी का क्वेश्चन आया है, वो आपको डला नहीं है पर यहाँ बोर्ड पे मैं डाल देता हूँ, बोर्ड पर रहेगा तो आपको समझ में। एमटीपी में एक क्वेश्चन आया है, पहले उसको डिस्कशन कर लेंगे, उसके बाद बुक के कुछ क्वेश्चन है जो आईसीएआई ने सॉल्व किया और अभी भी वैसे ही सॉल्व है, उसमें कोई चेंज नहीं है, पर मैं कह रहा हूँ कि उसको चाहो तो दूसरे तरीके से कर सकते हो, चाहो तो, तो वो डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है, ओके, ताकि आपको यूट्यूब का सहारा ना लेना पड़े। ओके सर, चलो <clears throat> अब उस क्वेश्चन की बात करें जिसमें चेंजेस है, और चेंजेस है तो क्या है। आ, मैं नहीं जानता कि आप मेरी ओपिनियन से सहमत हो कि नहीं हो, कैसे करना है, एक बार मैं थोड़ा सा डिस्कशन करता हूँ। सबसे पहले ये क्वेश्चन आपके पास नहीं होगा, आ, इस सीट में, इस पीडीएफ में नहीं है, ये डाला था एमटीपी अप्रैल 2024, एमटीपी अप्रैल 2024 में ये क्वेश्चन आपको मिलेगा। और योर क्लाइंट इज होल्डिंग, और अभी का क्वेश्चन है, लेटेस्ट है, तो एक बार समझे कि क्या लिखा है। बोले कोई क्लाइंट है और उसने होल्ड कर रखा है और G limited, S limited, B limited और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स। मतलब सर ये क्या हो गया, ये हो गया रिस्क फ्री, रिस्क फ्री। तो क्लाइंट ने इतना पैसा लगाया था, ये डिविडेंड, ये सब, ये सब हमको पता है। और सबसे पहले हमसे क्या मांगा जा रहा है, रिस्क फ्री रेट। तो रिस्क फ्री रेट वैसे कैलकुलेट करने के बहुत सारे तरीके हैं, पर फिर से बोल रहा हूं, आईसीएआई ने एमटीपी अप्रैल 2024 में जो क्वेश्चन डाला, उसने कहा यार रिस्क फ्री रेट लेना है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स है, तो इसी को उठाकर उसने रिस्क फ्री रेट निकाल लिया। कैसे निकाला होगा, यह है एक साल बाद का प्राइस, यह है कॉस्ट प्लस डिविडेंड, मतलब उन्होंने होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला सर, और इसके मदद से उन्होंने रिस्क फ्री रेट निकाल लिया। अगर रिस्क फ्री रेट देखोगे तो ये दिख रहा है रिस्क फ्री 5060, ये किस चीज का है सर, ये हो गया हमारा डिविडेंड और ये चेंज इन प्राइस, उस हिसाब से रिस्क फ्री रेट कितना निकाला है, सेवन परसेंट। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है सर। तो आरएफ हमको कितना मिल गया, सेवन परसेंट।
पॉइंट नंबर टू में बोल रहा है एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न निकालना हर एक सिक्योरिटी का, सिर्फ इसको छोड़ देना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड, और किसकी मदद से निकालना है, सीएपी। और बोला भी आप वेटेड एवरेज बीटा यूज करोगे और दो डेसिमल प्लेसेस तक यूज करोगे, यहाँ तक ठीक है। पहले क्वेश्चन में हम क्या करते थे, सुनना ध्यान से, ध्यान से सुनो। पहले जो कि बुक में दिया है, बुक में दिया, पहले नहीं बुक में अभी भी दिया है, आईसीएआई स्टडी मैट के हिसाब से। पहले हम क्या करते थे सर, हम इन सबको जोड़ लेते थे, इन सबको जोड़ देते थे और हम सबका जो निकालते थे वो निकल जाता था आरएम निकालते थे, हम इसको मार्केट बोलते थे, ठीक है सर। और फिर हमने कहा यार आरएम मालूम है, आरएम मालूम है, आरएफ मालूम है, हर एक का बीटा भी पता है, तो चलो सीएपीएम लगा देते हैं। फिर हम जी लिमिटेड का कैसे निकालते, तो हम जी लिमिटेड का फिर हम इसको मार्केट बोलते थे, और जी लिमिटेड का अगर मुझे निकालना तो मैं कैसे निकालता था, आरएफ मुझे मालूम है सेवन प्लस आरएम निकल जाएगा, जो भी आरएम निकलेगा माइनस सेवन, और बीटा तो दिया है, काम हो जाएगा, काम हो जाता, फटाफट से काम हो जाता। और फिर वेटेड एवरेज निकाल लेते, पोर्टफोलियो का माँगता था। भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब सुनो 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 सुनो, इस बार जो एमटीपी आया था अप्रैल 2024 में, इन्होंने क्या कर रखा है सुनना। इसकी मदद से उन्होंने क्या निकाला सर, इसकी मदद से उन्होंने निकाल लिया सेवन परसेंट, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। उसके बाद उसने इसको यूज करके जो निकाला है ना, वो निकाला है एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो, और ये पोर्टफोलियो ही तो है, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाला। मतलब सर हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो पता है, हमें आरएफ भी पता है, तो इसकी मदद से आरएम माइनस आरएफ और बीटा कैसे लेना है, वैसे सिंपल एवरेज बीटा लेते थे हम पहले, लेकिन इस एमटीपी में इन्होंने वेटेड एवरेज बीटा लिया है। हालाँकि कुछ बच्चों का कहना सर लिखा है इसलिए लिया, बिल्कुल सही है, और नहीं भी लिखा होता तो लेना चाहिए था लॉजिकली, पर पहले नहीं लेते थे। हाँ, हालाँकि आईसीएआई का अगर स्टडी मैट देखोगे तो उन्होंने वेटेड एवरेज लिया, बोल दिया, बोल दिया है कि चाहो तो आप वेटेड एवरेज भी ले सकते हो। ओके, मुद्दे की बात, मुद्दे की बात सर, हमें एक्सपेक्ट रिटर्न हमने निकाल लिया पोर्टफोलियो का। हाँ सर, ये आईसीएआई का ही आंसर है। ये मार्केट प्राइस कैपिटल गेन वगैरह करके हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लिया किसका, पोर्टफोलियो का, और ये निकल गया 8.593%। ओके, तो सर हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो पता है क्या? जी पता है। सर हमें आरएफ भी पता है क्या? हाँ जी पता हो गया। सर हम बीटा ऑफ पोर्टफोलियो तो निकाल ही लेंगे, वेटेड एवरेज, यस, तो उसकी मदद से हम आरएम निकाल लेंगे। इस तरह से आरएम निकाला गया। यहां तक बात समझ में आती है? ओके।
और सर बीटा एक, सर बीटा जैसे, हाँ सर बीटा का हमको यहाँ पोर्टफोलियो का बीटा मतलब वेटेड एवरेज लेना पड़ेगा, यस। तो वेटेड एवरेज कॉस्ट का वेट लेंगे कि मार्केट प्राइस का? हंड्रेड परसेंट कॉस्ट का वेट लेना ही चाहिए। आईसीएआई ने मार्केट प्राइस का वेट ले रखा है, हालाँकि इस मैटर पे मेरा डिस्कशन हुआ था, उन्होंने कहा ठीक है वैसे तो कॉस्ट का होना चाहिए, पर अगर मार्केट प्राइस का ले लिया इंस्टीट्यूट ने तो भी गलत नहीं है। It means आप ये भी वेट ले सकते हो, ये भी वेट ले सकते हो। आईसीएआई ने मार्केट प्राइस के हिसाब से वेट लिया है, जबकि लेना चाहिए था कॉस्ट के हिसाब से, वो मैं इग्नोर कर रहा हूँ। उन्होंने वेटेड एवरेज बीटा निकाला, ठीक है सर, ये निकल गया क्या, weighted average beta, okay weighted average beta. और पुट करके इन्होंने क्या निकाला, आरएम, और आरएम को पुट करके क्योंकि हमको सब चीज पता लगा और हर एक स्टॉक का उन्होंने एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लिया ईएपीएम के साथ। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं। मुद्दे की बात हमको क्या क्या समझ में आया अभी तक? अभी तक सर हमको ये समझ में आया, इस एमटीपी के हिसाब से अगर देखा जाए, अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स दिया है तो हमारा रिस्क फ्री निकल सकता है, ठीक। अगर एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो दे दे तो ठीक है, नहीं दिया है तो ये जो निकलता है ये किसका निकलता है, ये पोर्टफोलियो का रिटर्न निकलता है, और वेटेड एवरेज बीटा हम काम करेंगे, ठीक है। अब बेकार की बात फिर पूछोगे सर मार्केट प्राइस लेना कि कॉस्ट लेना? कॉस्ट लेना चाहिए, मार्केट प्राइस लिया, आपको जैसे करना कर सकते हो। ये था एमटीपी का क्वेश्चन। अगर मैं कहूँ कि यार पास्ट ईयर्स के क्वेश्चन जो कि स्टडी मटेरियल में है उसका एक दो क्वेश्चन मैं उठाकर बता रहा हूं आपको, आपको चेंज करना है कि नहीं करना आंसर वो आपकी मर्जी। अगर एमटीपी को मैंने अभी किया और उसके बाद इस पे फोकस कर रहा हूं, सर ये आरएफ हो नहीं सकता, ये पब्लिक सेक्टर बॉन्ड है बिल्कुल, तो ये आरएफ तो नहीं है, आरएफ दिया हुआ है, ठीक है। अगर आप होते तो काम क्या करते? मुझे एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका निकालना, ईच का, किसके हिसाब से, सीएपीएम। सर तो जैसा किया है अभी वैसे करे कि अगर जैसा किया है तो मालूम है क्या करता मैं, इन सब की मदद से, ओके, क्या निकलता सर आपका, जैसे पिछले क्वेश्चन में एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो है वैसे ही एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाता, बिल्कुल सही। और फिर इसकी मदद से क्या मेरा बीटा ऑफ पोर्टफोलियो भी निकल जाता? हाँ, वेटेड एवरेज ले लेते। तो अगर मैं कहता मुझे एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो पता है, मुझे आर एफ भी पता है, मुझे आर एम नहीं मालूम, मुझे आर एफ पता है, मुझे बीटा ऑफ पोर्टफोलियो भी पता है, इतने समझदार हो आप कि सर हमको ये भी पता है, ये भी पता है और ये भी पता है, ये भी पता, तो आर एम निकल जाता। और आर एम को पुट करके फिर सबका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लेते और जो एक्सपेक्टेड रिटर्न निकलता उसका हम वेटेड एवरेज कर देते, पर हालाँकि यहाँ सिंपल एवरेज लिखा तो सिंपल एवरेज करके पोर्टफोलियो का रिटर्न निकाल लेते।
अगर मैं एमटीपी पर फोकस करूं तो। पास्ट में क्या करता था, वो पास्ट में जो करता था वो सॉल्यूशन आपके पास है। ये टोटल को क्या कर लेता था, आरएम, और फिर उस हिसाब से मैं ऐसे नहीं कर रहा हूं, मैं एमटीपी के हिसाब से चलूं तो वैसे ही होना। सर इसका सॉल्यूशन सॉल्यूशन में पीडीएफ डाल देता हूं। कौन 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 सा क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन, इसका आईसीएआई के हिसाब से नहीं, मैं अपने हिसाब से सॉल्यूशन डाल रहा हूँ। सर हम ऐसा कर ले कि उसको वैसे रट ले, इसको ऐसे रट ले, तो फिर ठीक है, फिर मैं कुछ नहीं कर सकता, फिर आपको जैसे करना है। मैं अपनी ओपिनियन के हिसाब से इन दोनों क्वेश्चन के solution as per PAVAN SIR वो डाल रहा हूँ, ठीक, as per PAVAN SIR, as per MTP अप्रैल 2024। अब बाकी अगर स्टडी मैट चेक करोगे तो ये स्टडी मैट का ही आंसर है, ठीक है सर। अगर इस क्वेश्चन की बात करो, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू का मैं आपको सॉल्यूशन देने वाला हूँ, है ना। सर ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड है, यस, तो इस हिसाब से सर आरएफ तो निकल गया, ठीक है। और sir average return of portfolio दिया हुआ है, दिया हुआ तो चेक चेक करने की जरूरत नहीं। अब आपको एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो पता है सर, हमको आरएफ भी पता है, हमको आरएम निकालना है, हमको आरएफ पता है, हमको बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, इसको लेकर कर लेंगे। अगर दिया है तो फिर क्या चैलेंज करना, और फिर उसके हिसाब से रिस्क फ्री तो ऑलरेडी निकला हुआ है आपका। बाकी आपको अगर स्टडी मैट के हिसाब से करना तो ये भी आप मैंने दोनों बता दिए, आपकी मर्जी आपको कैसे। ओके, मेरे ख्याल से पोर्टफोलियो में इतना ही था। ओके, तो ये लेक्चर खत्म कर रहा हूँ सर। पोर्टफोलियो ही तो हमारा तीस पैंतीस मिनट चला गया, पोर्टफोलियो में चेंजेस भी थे ना यार। म्यूचुअल फंड में कुछ है ही नहीं है स्पेशल, म्यूचुअल फंड के अलावा और देखते हैं अगले टॉपिक पे चलते हैं। जी सर।